दुर्गा पूजा दिवाली का छुट्टियाँ एकदम सामने ही है और इस छुट्टी में लगभग सभी कहीं ना कहीं घूमने जा रहे हैं। ज़रूर जाइए, बहुत मज़ा कीजिए और साथ में लेके जाइए ऑल इम्पोर्टेंट थिंग्स। टूर में तो फिर भी ऑप्शन है, पर अगर आप ट्रैकिंग पर जा रहे हैं तो अगर कुछ घर में छूट गया तो बहुत पछताना पड़ेगा।
अब बात आता है सारी इम्पोर्टेंट चीज़ों को कैसे सही से ले अपनी Rucksack में। Rucksack कितना लीटर का ले, ज़्यादा बड़ा ज़्यादा भारी हो जाएगा तो लेके चलने में तो बहुत दिक्कत होगा, आपको भी होगा, मुझे तो होता ही है। तो जैसे कि मैंने वादा किया था मेरा पिछला एपिसोड में, तो लो मैं हाजिर हो गया और एक एपिसोड लेके आप लोगों का ये समस्या दूर करने। तो पूरा वीडियो को ज़रूर देखते रहिए। देखिए, आप सभी ने और भी कई वीडियो में देखे होंगे और कंपनी भी क्लेम करता है इस कंपार्टमेंट को एज अ शू कंपार्टमेंट, पर मैं कभी भी इसे शू कंपार्टमेंट की तरह यूज़ नहीं करता हूँ, क्योंकि देखिए ये वाला जो कंपार्टमेंट है ये तो बेस है ना सैक का, और इधर अगर आप ट्रैकिंग शू को डालेंगे तो ट्रैक के शुरुआत में ही तो वो निकल जाएगा और सैक का पूरा बेस बिगड़ जाएगा। फिर आप मेन कंपार्टमेंट में कितना भी सामान डाल लो, सैक का स्ट्रक्चर सही नहीं रहेगा, बैलेंस बिगड़ता ही रहेगा।
सैक को प्रॉपरली पैकिंग करना बहुत ज़रूरी है और ये एक आर्ट भी है। ऐसा वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा पाने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिए।
आप देख लेते हैं छः से सात दिन की ट्रैक के लिए T shirts, trousers, uppers, lowers कितना लिया, कितना लेना चाहिए। ये एक टी शर्ट, ये दो, ये एक कोलंबिया का ब्रीदेबल शर्ट, ये एक फुल स्लीव टी शर्ट और ये एक, इससे मैं इनर की तरह यूज़ करता हूँ। ये एक और एक लोअर और एक हाफ ट्राउज़र। ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ लेने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि ठंड में बार बार उतना चेंज करने का मन भी नहीं होता है और ऑप्शन भी नहीं रहता है। बारिश या स्नोफॉल के लिए बस बैकअप होना चाहिए। और इन सब के साथ आप जो पहन के स्टार्ट कर रहे हो वो एक सेट तो रहेगा ही।
ये रात में पहन के सोने के लिए ऐसा मैं एक ग्लव्स लेता हूँ और ये वाला स्पेशली स्नो के लिए, क्योंकि पहाड़ों में माउंटेन्स वाल को एज अ सपोर्ट पकड़ने की सिचुएशन तो आता ही है और वो वाला स्नो में पूरा भीग जाता है। ये एक कैप, हाई अल्टीट्यूड में ऑलवेज सर ढका रहना चाहिए, नहीं तो आप बीमार हो जाएंगे। ये एक डाउन जैकेट, अगर आप हाई अल्टीट्यूड ट्रैक कर रहे हो या हिमालयन ट्रैक कर रहे हो तो ऐसा एक जैकेट आपके पास होना ही चाहिए, बहुत काम आता है, मस्ट बाई।
ये एडिडास का
दो अपर,
ये डे हाइक में या कम ठंड में बेस्ट है, बारिश को भी कुछ देर तक झेल लेता है। मैंने दो लिया, आप एक ले सकते हैं
या फिर फ्लीस भी कैरी कर सकते हैं। आप लोग सॉक्स ज़्यादा से ज़्यादा ले लीजिए, तीन से चार पेयर तो मस्ट है।
और ये एक हाई नेक स्वेटर, क्योंकि मैं इनर ज़्यादा यूज़ नहीं करता हूँ, बहुत ठंड होता है तो मैं इसे डाउन जैकेट के अंदर पहन लेता हूँ। ये कुछ न्यूज़पेपर्स, ज़्यादा से ज़्यादा ये भी ले लीजिए, इसका वैरायटी ऑफ यूज़ है। ट्रैकिंग शू को आप पैक करके सैक में डालिए, मैं ट्रेन से इसे पहन लेता हूँ। एक स्लीपर बस पैक करके अंदर डाल लेता हूँ। एक पाउच बैग, इसके अंदर मैं अपना कैमरा और फ़ोन का चार्जर्स, बैटरी, पावर बैंक सब ले लेता हूँ, पर इसके अंदर भी टिश्यू पेपर से मोड़ के सब चीज़ को रखना कंपलसरी। डॉक्यूमेंट्स, मेडिसिन्स और टॉयलेट पेपर की रोल को भूल रहा हूँ। अगर हाई अल्टीट्यूड में आपको हाई अल्टीट्यूड सिकनेस से बचना है तो पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीते रहना पड़ेगा। ये एक दो लीटर की बोतल है, मैं इसे ही कैरी करता हूँ तो पानी का हिसाब सही से रहता है, वरना छोटा बोतल में कम ज़्यादा हो जाता है। दो लीटर आपको पीना ही पड़ेगा। आप सुबह निकलेंगे, शाम में कैंप तक पहुँचने तक ये खाली हो जाना चाहिए।
और भी कई चीज़ें हैं जो अभी भी इसमें घुसेगा, पैक करना बाकी है। तो ऐसा इन्फॉर्मेटिव वीडियोस की और एपिसोडों के लिए कमेंट ज़रूर करें और रेगुलर अपडेट्स के लिए मुझे Instagram या facebook में ज़रूर फॉलो करें। आज का एपिसोड था जो लोग एजेंसी के साथ ट्रैकिंग करते हैं उन लोगों के लिए। सोलो या अल्पाइन ट्रैकर्स के लिए डिटेल्स में एक अलग एपिसोड आएगा।